CLASS 10 मैथ्स की EXERCISE 13.2 का QUESTION 4 जो है हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं। इसमें a pen stand made of wood is in shape of a cuboid with four conical depressions to hold pens. The dimensions of the cuboid are 13 centimetre into में 10 सेंटीमीटर इंटू में three five, 3.5 centimetre. तो ये जो है एक तरह एक घन घनाभ दे रखा है और उसके अंदर पेन रखने के जो है शंक्वाकार जो है स्टैंड बने हुए हैं और जो पेन स्टैंड है इसमें ये चार पेन जो है रखने के लिए शंकु के आकार के बने हुए हैं। और जो ये घनाभ है इसका यानी कि क्यूबॉइड है, इसकी लेंथ यानी कि लंबाई जो है 15 सेंटीमीटर, 15 सेंटीमीटर है और इसकी जो चौड़ाई है, चौड़ाई दे रखी है 10 सेंटीमीटर यानी कि 10 सेंटीमीटर और इसकी ऊंचाई जो है, हाइट जो है वो दे रखी है 3.5 सेंटीमीटर। तो ये लकड़ी का बना हुआ है। तो हमारे को क्या करना है, the radius of each depression of the depression is 0.5 centimetre. जो और इसमें जो आपके जो छेद बने हुए हैं शंकु आकार जिनमें पेन स्टैंड के लिए पेन खड़े करने हैं, उनका जो रेडियस है वो है 0.5 सेंटीमीटर यानी कि आधा सेंटीमीटर और डेप्थ यानी कि गहराई जो है वो 1.4 सेंटीमीटर यानी कि गहराई जो है वो 1.4 सेंटीमीटर है। तो find the volume of the wood in the entire stand यानी कि इस पूरे स्टैंड में जो लगी हुई लकड़ी है उसका आयतन हमारे को निकालना है। तो इस क्वेश्चन को आप समझ गए होंगे। अब आपको जो है इसका लकड़ी का जो बॉक्स का वॉल्यूम यानी कि आयतन निकालना है, तो उसकी जो हाइट जो इसमें गड्ढे बना रखे हैं शंकु के आकार के यानी कि कोनिकल शेप के, तो उनकी जो हाइट है एच वो हमारे को दे रखी है 1.4 सेंटीमीटर और इसका जो आपका रेडियस है वो रेडियस जो दिया हुआ है वो आपको आर जो है वो दे रखा है 0.5 सेंटीमीटर यानी कि 1 अपॉन में 2 सेंटीमीटर के इक्वल है। तो अब जो है इसकी कह रहा है कि आपको अब जो को क्यूबॉइड है यानी कि घनाभ है उसका जो आए वो लंबाई है वो 15 सेंटीमीटर है, चौड़ाई जो है 10 सेंटीमीटर और ऊंचाई जो है 3.5 सेंटीमीटर है। तो हमारे को जो इसमें छेद कर देने के बाद जो क्यूबॉइड बचा है, घनाभ में लकड़ी जो बची है, उस लकड़ी के स्टैंड का वॉल्यूम जो है वो हमारे को निकालना है। तो वॉल्यूम निकालने के लिए हमारे को क्या करना पड़ेगा कि इसका पूरे क्यूबॉइड का यानी कि घनाभ का वॉल्यूम निकालना पड़ेगा और उसमें से जो चार जो कोनिकल इसमें डिप्रेशंस बना रखे हैं, फोर जो हैं, उनका वॉल्यूम सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, यानी कि घटाना पड़ेगा, यानी कि घनाभ में से चारों शंकुओं का आयतन घटा देंगे। तो यहाँ पर जो है इसकी क्यूबॉइड का जो वॉल्यूम होता है वो होता है length into breadth into height, यानी कि लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। और क्यों जो कोन है उसका होता है वन अपॉन में three pi r square h. तो चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, चार जो हैं ये छेद हैं। तो लेंथ क्योंकि पंद्रह है, ब्रेथ दस है, हाइट जो है थ्री पॉइंट फाइव है और पाई का मान जो है ट्वेंटी टू अपॉन में सेवन है। आर जो है आपको दिया हुआ है वो वन अपॉन में टू, वन अपॉन में टू दो बार लिखेंगे क्योंकि स्क्वायर में है। और हाइट जो है इनकी डेप्थ जो है वो 1.4 सेंटीमीटर दे रखी है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो हम देखते हैं कि इधर जो है आपका इसको कुछ इसमें सिंप्लीफाई करके फिर अगला जो है उसमें इसकी टर्म्स में निकालते हैं। तो आपको यहाँ देख रहे कि इसमें आ, कुछ कटता है तो यहाँ जैसे डेसिमल हटाएंगे तो नीचे टेन आ जाता है और टेन से टेन कैंसिल हो गया। अब ये fifteen into thirty five, fifteen five जा सेवेंटी फाइव, सेवन कैरी हो गए, फिफ्टीन थ्री जा forty five plus seven fifty two, यानी कि फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आ गया। इसी तरह से यहाँ देखिए टू से ये ट्वेंटी फाइव इलेवन हो गया, इधर ये कैंसिल हुआ टू हो गया, और जो है सेवन से ये जो है कैंसिल होके टू अपॉन में टेन हो गया क्योंकि ज़ीरो पॉइंट टू आता है। और जो है इस तरह से इसकी वैल्यू जो है कैलकुलेट करने पर वन पॉइंट फोर सेवन आती है। तो टू फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव में से one point four seven minus करने पर five hundred twenty three point five three cubic centimetre answer हमारा आता है।